हेलो गाइस, आपका हमारे चैनल vihaan sharma24 में फिर से स्वागत है। आज हम आपको दो पॉइंट दिखाएंगे Mount Abu में, एक तो शूटिंग पॉइंट और एक Guru Shikhar जो कि Mount Abu की हाईएस्ट पीक है। और हम यहीं वहीं पे जा रहे हैं और ये रास्ता उसी की तरफ जा रहा है। हमने इससे पिछली वाली वीडियो में आपको ब्रह्म कुमारी आश्रम दिखाया था, उसी रास्ते पे ही जा रहे हैं हम और ये Guru Shikhar वाला रास्ता ही है। इससे पहले वाली वीडियो में भी मैंने आपसे बात की थी इस बारे में कि Guru Shikhar जो है वो हाईएस्ट पॉइंट है aravali range का और इसकी हाइट लगभग 5650 फीट है और वहाँ से आपको बहुत सारे ब्रेथ टेकिंग व्यूज़ दिखाई देंगे, बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए यहाँ व्यूज़ तो यहीं से दिखना शुरू हो गए हैं। यहाँ पे देखिए कितनी सारी बड़ी-बड़ी रॉक्स रखी हुई हैं और यहाँ पे आप देखिए नदी भी दिख रही है। तो ये यहाँ पे छोटे-छोटे पॉइंट ही हैं जो काफ़ी ज़्यादा गहरे गड्ढे हो गए थे और उनमें पानी भर गया था बारिश का। और यहाँ पे एक विलेज भी मिलता है रास्ते में जा, जाते हुए, वहाँ पे भी काफ़ी अच्छा लग रहा था देखने में वो चीज़ें। तो आप देखिए यहाँ पे व्यूज़ कितने अच्छे हैं और ये काफ़ी ऊंचाई पे रास्ता जा रहा था, पर अब मज़ा बहुत आ रहा था इस रास्ते में। Guru Shikhar के साथ कई सारी रोचक कहानियाँ भी जुड़ी हुई हैं। उसमें से एक कहानी ये भी है कि पृथ्वीराज चौहान जो हैं वो इस पीक पे गए थे अपनी वाइफ को मिलने के लिए। ये भी एक बड़ी रोचक कहानी है कि Guru Shikhar का नाम आखिर Guru Shikhar ही क्यों पड़ा हुआ है। Guru Shikhar या फिर पीक ऑफ द गुरु, ये जो है वो भगवान दत्तात्रेय के नाम पर पड़ा हुआ है। दत्तात्रेय का मंदिर जो है यहाँ Guru Shikhar पे काफ़ी बड़ा अट्रैक्शन पॉइंट है जो कि हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अंदर फोटोग्राफी तो अलाउ नहीं थी, पर बाहर से हमने थोड़ी बहुत वीडियो और फ़ोटोज़ खींची हैं जो हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। और जो लॉर्ड दत्तात्रेय हैं वो believed to be the incarnation of Lord Vishnu, जिन्होंने बर्थ लिया था कपल अत्रि और अनसुईया के यहाँ पर। और ऐसा मानते हैं कि इनके अंदर ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों एक साथ इनके शरीर में आए थे। तो ये Guru Shikhar पे ये जो मंदिर है वो इकलौता भारत का ऐसा मंदिर है जो ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों का मंदिर कह सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो हमारे साथ एंड तक जुड़े रहिएगा आप। और आप यहाँ पे ये देखिए कितने सुंदर सुंदर यहाँ पे दृश्य दिखाई दे रहे हैं। अब हम आगे शूटिंग पॉइंट बहुत जल्दी पहुँचने वाले हैं।
और ये देखिए यहाँ पे कितने सुंदर नज़ारे दिख रहे हैं। हम तो बच्चे के साथ थे, नहीं तो हम तो अपनी कार रोक के यहाँ पे फ़ोटो वगैरह खिंचवा ही लेते, लेकिन बच्चा छोटा है तो डर लगता है कि कहीं इधर उधर ना भाग जाए, तो इसलिए हमने सेफ़ साइड पे रहते हुए ना ही उतरने का फ़ैसला लिया। और ये देखिए यहाँ पे कितना अच्छा लग रहा है व्यूज़ देखने में। ये सारे
शूटिंग पॉइंट है।
ये देखिए ये है शूटिंग पॉइंट Mount Abu का। यहाँ पे आमिर खान की मूवी कयामत से कयामत तक की शूटिंग हुई थी, उसके बाद ही इस पॉइंट का नाम शूटिंग पॉइंट पड़ गया। और ये देखिए यहाँ पे कितना सुंदर नज़ारा है। यहाँ पर हम यहाँ मैं और विहान नहीं गए थे, हम कार में बैठे थे क्योंकि विहान के पापा को डर लग रहा था कि कहीं विहान यहाँ पे गिर ना जाए, क्योंकि ये बिल्कुल सेफ़ नहीं था ये पॉइंट। तो विहान के पापा ही यहाँ पर आकर वीडियो बना रहे हैं। तो ये देखिए ये शूटिंग पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पे देखिए कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पे बहुत सारे लोग खड़े हुए थे और यहाँ से व्यू का मज़ा उठा रहे थे। ये व्यू के लिए ही है, यहाँ पे व्यू बहुत प्यारा था, इसलिए ये पॉइंट काफ़ी फेमस हो गया है और काफ़ी सुंदर भी लग रहा था। यहाँ से व्यू देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो ये, ये देखिए पीछे का पूरा व्यू यहाँ से।
अब हमने शूटिंग पॉइंट देख लिया है और ये Guru Shikhar के रास्ते में ही पड़ता है। अब शूटिंग पॉइंट देखने के बाद अब हम आगे बढ़ रहे हैं Guru Shikhar की तरफ। और ये देखिए कितना अच्छा रास्ता है, बड़ा मज़ा आ रहा था इसको देखने में। माउंटेन्स की बात ही अलग होती है, माउंटेन्स अपने आप में बहुत ही सीनिक ब्यूटी रखते हैं, खूबसूरत खूबसूरत नज़ारे आपको ऐसे ही दिख जाते हैं। और ये राजस्थान में है, एक बारी को बिलीव करना मुश्किल है क्योंकि राजस्थान अपने डेजर्ट्स के लिए ही फेमस है। और Mount Abu में आकर आपको ये एहसास थोड़ा कम ही होगा कि ये राजस्थान का ही पार्ट है। और ये देखिए अब हम आ गए हैं Guru Shikhar की तरफ। ये यहाँ पे पार्ट पॉइंट है जहाँ पर आपको अपनी कार खड़ी करनी है और उसके आगे आपको चलना है। और ये देखिए हमने यहाँ से गाइड कर लिया था क्योंकि 300 स्टेप्स चढ़ने थे और विहान के साथ गोदी में चलना थोड़ा मुश्किल था, तो हमें गाइड रास्ते में मिल गया था और उन्होंने 500 हमसे लिए और पूरी जानकारी भी दी और वो विहान को गोदी में भी पकड़े हुए थे, तो हमारे लिए थोड़ा सा इजी हो गया। यहाँ पे शॉप्स भी लगी हुई हैं, आप ख़रीदारी भी कर सकते हैं। राजस्थान की एक बात तो है ही क्योंकि यहाँ पर इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें आपको मार्केट में मिल जाती है। आप जहाँ भी जाओ आपको शॉप दिख जाएंगी, जूती और अलग-अलग जो भी यहाँ पे सामान सुंदर सुंदर मिलते हैं कि आपका मन करेगा कि आप पूरी शॉप ही ख़रीद लो। राजस्थान अपने कल्चर को लेके और अपनी चीज़ों को लेके काफ़ी फेमस है। और अब देखिए हम यहाँ से हमने चढ़ाई करना शुरू की Guru Shikhar के लिए। और यहाँ पे देखिए कितना सुंदर लग रहा है, शॉप लगी हुई थी चारों तरफ, ये आप देख सकते हैं। खाने पीने का भी अच्छा बंदोबस्त था, जैसा हमें पहले लग रहा था यहाँ आने से पहले कि पता नहीं वहाँ पे पानी भी मिलेगा कि नहीं, पर यहाँ पे तो अच्छी खासी सारी शॉप्स लगी हुई थी। और ये देखिए यहाँ पे ये मंदिर है, यहाँ पे अंदर वीडियोग्राफी अलाउड नहीं थी तो हमने बाहर से ही लिया है। ये जैसे अभी पहले बात किया था तो लॉर्ड दत्तात्रेय का मंदिर है ये। और ये देखिए अभी हमें थोड़ा और ऊपर जाना है, मंदिर बीच पॉइंट पे है, उसके ऊपर और भी हाईएस्ट पीक है, तो हम अभी आगे चल रहे हैं। ये देखिए, और दर्शन करने के बाद हम आगे बढ़े हैं। ये देखिए यहाँ से कितनी ऊंची है, अभी हमें और चढ़ाई करनी है। ये देखिए मंदिर आपको दिख रहा होगा पीछे हमारे। और ये अब हम चढ़ रहे हैं, चल रहे हैं आगे।
और ये देखिए यहाँ पे मार्केट पूरी सजी हुई है, सब जगह आपको मार्केट दिख जाएगी यहाँ पर। तो और आराम आराम से हम चल रहे हैं। यहाँ पे भीड़ भी कुछ ज़्यादा ही थी तो इसलिए हमें थोड़ा टाइम भी लग रहा था ऊपर चढ़ के जाने में। और एक पल को तो इतनी भीड़ और इतनी सारी शॉप्स देख के आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये आप इतनी बड़ी चढ़ाई कर रहे हैं, माउंटेन्स में ऊपर चढ़ रहे हैं आप। और ये देखिए यहाँ से व्यू, क्या नज़ारा है यहाँ का। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ये पहाड़ ऐसे लग रहा है जैसे कश्मीर का पार्ट हो। ये देखिए ये भगवान के चरण थे यहाँ पर, गुरु, गुरु दत्तात्रेय के चरण हैं ये। यहाँ पे लोग दर्शन कर रहे हैं और हमने भी यहाँ पे दर्शन किया, आशीर्वाद लिया भगवान जी का। और ये देखिए विहान को अपनी भक्ति भाव में पूरी तरीके से डूबे हुए थे। और अब हम दर्शन करने के बाद आगे बढ़ रहे हैं और व्यूज़ आप देखते चलिएगा। यहाँ पर हमने थोड़ी सी फ़ोटोज़ भी खिंचवा ली यहाँ पर। व्यूज़ बहुत ही सुंदर सुंदर थे, बहुत मज़ा आ रहा था देखने में इन व्यूज़ को।
जय श्री राम करा से। अरे जय श्री राम करा।
यहाँ से देखिए तो पूरा राजस्थान आपको नज़र आ जाएगा। यहाँ पे जैसलमेर, बाड़मेर और 410 किलोमीटर की दूरी पर ही पाकिस्तान बॉर्डर भी है। यहाँ पे कच्छ भूकंप जो आया था उसको रेडार पे जो मेज़र किया था वो रेडार भी यहीं पर है। हम आपको जूम करके दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको रेडार दिख रहा होगा, ये देखिए। और उसी के बगल में दो सफ़ेद मंदिर भी दिख रहे होंगे, वो भगवान दत्तात्रेय के माता-पिता के मंदिर हैं। जो आगे सफ़ेद मंदिर था वो उनके पिताजी का मंदिर है जो कि ऋषि अत्रि जी हैं, और पीछे जो मंदिर था वो उनकी माँ अनुसुईया जी का है। ये हम यहाँ पर पोज देते हुए, ये जो अगला आपको सफ़ेद बिल्डिंग दिखाई दे रही होगी वीडियो में, वो यहाँ की Mount Abu ऑब्जर्वेटरी है जो कि ऑपरेट की जाती है फिज़िकल रिसर्च लेबोरेटरी के द्वारा। इस ऑब्जर्वेटरी में 1.2 मीटर इंफ्रारेड टेलीस्कोप है और बहुत सारी यहाँ पे एस्ट्रोनॉमिकल एक्सपेरिमेंट्स होते रहते हैं। यहाँ पे तारों की जनगणना और काफ़ी सारे काम होते हैं। तो ये देखिए, ये जो सफ़ेद सफ़ेद से आपको दिख रहे हैं वो वही ऑब्जर्वेटरीज हैं। ये देखिए, और उसके यहाँ आगे जो सीन है वो यहाँ पे कश्मीर की वादियों की याद दिलाता है। जैसा कि हमें पता चला ये यहाँ का कश्मीर है। तो आप ये देखिए, हम यहाँ पर बहुत डर लग रहा था पोज़ देने में, क्योंकि पीछे अगर एक पैर फिसला तो डायरेक्ट नीचे, पर फिर भी हम हिम्मत करके यहाँ पे खड़े हो गए। और ये देखिए, अब हम आपको ज़्यादा अच्छे से जूम करके दिखा रहे हैं, ये ऑब्जर्वेटरीज़ हैं यहाँ पर। ये देखिए, इतना सुंदर लग रहा था मुझे ये देखने में। यहाँ पे ये देखिए ऑब्जर्वेटरी और उसके पीछे ये पूरा नज़ारा। और यहाँ पे ये देखिए ऊपर से ये मंदिर का नीचे का पार्ट दिख रहा है। और यहाँ से आप नज़ारे देखिए, सारी सब चीज़ें दिख रही हैं और बहुत ही सुंदर लग रहा है सब कुछ देखने में। ये देखिए मंदिर है और जो सारे मंदिर हमने पहले भी वीडियो में आपको बताए वो सारे भी दिख रहे हैं और माउंटेन का पूरा व्यू दिख रहा है। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। ये यहाँ पे विशिंग बेल है। इसका जो ऊपर का पार्ट है वो निकाल दिया गया है क्योंकि बच्चे उस पर लटकते थे और इसके सब्सटीट्यूट में एक नीचे विशिंग वेल लगी हुई थी, उसको आपको तीन बार बजा के विश करना है। तो वो विशिंग बेल थी, यहाँ पर काफ़ी लोग थे। और ये देखिए हम फिर से यहाँ पर पोज देते हुए बहुत अच्छा लग रहा था। और ये जो देखिए यहाँ पे विशिंग बेल थी, अब हम नीचे जा रहे हैं। ये जो उसके सब्सटीट्यूट में लगी है, इसे तीन बार बजाना है आपको और अपनी विश मांगनी है। उम्मीद करते हैं गाइज़ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। हम नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर होंगे। Bye bye, see you soon.